हेलो नमस्कार दोस्तों, तो cricketexpertsatish के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं WTC final के बारे में बात करते हैं। तो जो 2023 जून में WTC का फाइनल खेला जाना है उसके बारे में इस अगर बात करें तो कोई कौन सी टीम इसके लिए प्रबल दावेदार है, तो अभी थोड़ा सा टेबल में बहुत सारा परिवर्तन हो सकता है। जो भी WTC की जो पॉइंट्स टेबल होती है दोस्तों, उसकी जो टॉप दो टीम होती हैं वो दोनों टीमें एक टेस्ट मैच खेलती हैं और जो उसका विनर होता है उस टेस्ट मैच में उसको टेस्ट क्रिकेट का यूँ कहें कि वर्ल्ड चैंपियन घोषित किया जाता है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो आगामी border gavaskar trophy में चार टेस्ट मैच खेले जाने हैं वो काफ़ी अहम हो जाते हैं और दोनों देशों के बीच जो लड़ाई है वो अभी से शुरू हो गई है। एक्चुअली वो ट्विटर पर भी है और जो भी सोशल साइट्स पर हैं तो इस भारत के जो पुराने क्रिकेट एक्सपर्ट हैं और जो क्रिकेटर्स हैं ऑस्ट्रेलिया के हैं, एक दूसरे पर दबाव बनाने की कोशिश अभी से कर रहे हैं और इसमें निश्चित तौर पर ये सीरीज दोस्तों बहुत ही शानदार होने जा रही है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के जो चार टेस्ट मैच खेले जाने हैं उसमें यदि भारत जीतता है तो ये निश्चित है कि भारत की दावेदारी WTC final के लिए मजबूत होने जा रही है। और यदि ऑस्ट्रेलिया जीतता है तो ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत आसान हो जाएगा, जो WTC का फाइनल जून में जो खेला जाना उसमें खेलेंगे। तो इस इस सूची में बहुत सारा परिवर्तन होने जा रहा है। फिलहाल मैं आपको बता दूं जो अभी पॉइंट्स टेबल है WTC की जो परसेंटाइल होती है उसमें ऑस्ट्रेलिया नंबर एक पर है, नंबर दो की रैंक पर भारत है, नंबर तीन पर श्रीलंका आ रहा और नंबर चार पर साउथ अफ्रीका। वहीं पर नंबर पाँच की बात करें तो दोस्तों उसमें इंग्लैंड है, नंबर छः पर वेस्ट इंडीज है। तो अभी टॉप दो में भारत की जगह बनी हुई है। और यदि भारत जो चार टेस्ट मैच खेले जाने हैं बीजीटी के border gavaskar trophy, उसमें भारत के लिए ये सीरीज बहुत अहम हो जाती है, क्योंकि इसके बाद भारत को कोई भी टेस्ट जून से पहले नहीं खेलना है। तो ये चार टेस्ट मैच सब कुछ है, करो या मरो यदि आपको WTC के फाइनल में खेलना है तो। और ऑस्ट्रेलिया के साथ भी यही सिचुएशन है, ऑस्ट्रेलिया के पास ही केवल ये चार टेस्ट मैच हैं। यदि ऑस्ट्रेलिया जीतता है तो पॉइंट्स टेबल में वो ऑलरेडी नंबर एक की रैंक पर है और और मजबूती के साथ पहुंच जाएगा। जिसके ऑस्ट्रेलिया के यदि परसेंटाइल पॉइंट्स है जो उसकी बात करें तो seventy five point seventy five point four five six है, पचहत्तर दशमलव पाँच छः। वहीं पर अगर इंडिया की बात करें तो अट्ठावन दशमलव नौ तीन है जो नंबर दो की रैंक पर बनी हुई है। नंबर तीन की बात करें Sri Lanka fifty three point three three percentile points हैं। फिलहाल नंबर ती, तीन की ये स्थिति बनी हुई है।
और यदि भारत इस सीरीज को दो जीरो से भी जीतता है तो इसका लाभ भारत को होगा और ऑस्ट्रेलिया की संभावनाएं थोड़ा सा और नीचे हो जाएंगी। ऑस्ट्रेलिया हो सकता है कि इस उससे बाहर हो जाए। लेकिन यदि भारत तीन टेस्ट जीतता है तो ऑस्ट्रेलिया का बाहर होना निश्चित है और भारत एक मजबूत दावेदार के रूप में WTC की जो रैंक है उस पर, टेबल है उस पर बैठ जाएगा। और यदि भारत इस WTC में जो चार टेस्ट मैच खेले जाने हैं border gavaskar trophy, इसमें हारता है तो फिर भारत कभी भी इस जो जून में खेला जाना है फिर इसके लिए कोई चांस नहीं और भारत WTC के फाइनल से बाहर हो जाएगा। तो इम्पोर्टेंट ये है कि भारत ऑस्ट्रेलिया को हराए और एक मजबूत ऑस्ट्रेलिया की टीम है जिसमें david warner, स्टीवन स्मिथ जो बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में गुजर रहे हैं, उसकी गेंदबाजी की बात करें तो मिचेल starc और, और nathanleon बेहतरीन बॉलिंग कर रहे हैं इसमें वर्तमान टेस्ट क्रिकेट की अगर हम बात करें तो। और सारे टिम डेविड भी बहुत बेहतरीन फॉर्म में, ट्रेविस हेड शानदार फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। तो ये काफ़ी दिलचस्प होने जा रही है और पहले से ही वर्ल्ड वार शुरू हो गया है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। तो दिलचस्प ये है कि इस सीरीज को कौन जीतता है, जो भी जीतेगा वो आगे WTC के फाइनल में पहुंच जाएगा। और ये और इसके बावजूद भी भारत का कोई निश्चित नहीं है कि पहुंच भी जाए। भारत ऑस्ट्रेलिया से ये कम से कम तीन टेस्ट मैच जीते तो भारत उसमें पहुंच जाएगा। लेकिन उसके लिए फिर जो श्रीलंका और न्यूजीलैंड के बीच जो सीरीज खेली जानी उसमें न्यूजीलैंड जीते, श्रीलंका हार जाए तो इसमें भारत को को बहुत सारा फ़ायदा होना है, जो फरवरी में सॉरी मार्च में दो टेस्ट मैच न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच खेले जाने। और स्थिति में फिर साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज़ के बीच सीरीज खेली जानी है, उसमें साउथ अफ्रीका कम से कम एक टेस्ट मैच वेस्ट इंडीज़ से हार जाए तो फिर यहाँ भारत के लिए लाभ थोड़ा सा फ़ायदा रहेगा। यदि भारत border gavaskar trophy में केवल दो टेस्ट जीतता है तब उस स्थिति में, यदि तीन जीतता है तो फिर सीधे पहुंच जाएगा और इस स्थिति में फिर ऑस्ट्रेलिया नीचे आएगा और चांस ये बन रहे हैं फिर कि ऑस्ट्रेलिया हो सकता है WTC के फाइनल से बाहर भी हो जाए यदि वहाँ पर श्रीलंका जीत दर्ज करती है न्यूजीलैंड से तो। और इस समय टेस्ट क्रिकेट में श्रीलंका नंबर तीन पर टेबल पर है तो जरूर निश्चित है कि क्रिकेट बहुत बढ़िया खेली होगी, तब जाकर वो नंबर तीन पर टेबल पर है, अभी दो पर रहा करती थी। और इंग्लैंड और इस न्यूजीलैंड के बाद इसके बाद मार्च फरवरी में वो उस खेले जाने हैं तो उसमें न्यूजीलैंड हार जाए। हाल हालांकि न्यूजीलैंड के चांस बहुत कम है, ऐसा बहुत ज़्यादा टेबल में नीचे पड़ी हुई है, नंबर सात या आठ की पोजीशन में न्यूजीलैंड है। और इंग्लैंड को इससे थोड़ा सा लाभ होगा। इंग्लैंड यदि दोनों टेस्ट में जीतता है तो फिर हो सकता है इंग्लैंड भारत के साथ जीते खेले WTC का फाइनल, यदि ऑस्ट्रेलिया हारता है तो।
तो फिलहाल एक बात बिल्कुल क्लियर स्पष्ट नज़र आती है, या तो WTC के फाइनल में भारत पहुंचेगा या फिर ऑस्ट्रेलिया, दो में से कोई एक टीम पहुंचेगी और WTC 2023 का फाइनल मुकाबला है वो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बिल्कुल भी नहीं होने वाला, ये बात अब निश्चित हो गई है। तो ज़रूरी है कि भारत के जो बैट्समैन हैं वो बेहतरीन प्रदर्शन करें और गेंदबाजी भी, उस पर भी बहुत सारा वर्क करना होगा। जसप्रीत बुमराह की गेंदबाजी काफ़ी अहम हो जाती है दोस्तों, और स्पिन की गेंदबाजी करें तो रविचंद्रन अश्विन और जडेजा का फिट होना बहुत ज़रूरी है यदि भारत को WTC के फाइनल में पहुंचने के लिए थोड़ा सा अपनी दावेदारी को मजबूत करना है तो ऑस्ट्रेलिया को हराना ही होगा। और इसमें बल्लेबाजी की अगर बात करें तो विराट कोहली, रोहित शर्मा, चेतेश्वर पुजारा, श्रेयस अय्यर, ये जो टॉप के चार भारत के विराट कोहली बल्लेबाज हैं, इनको अच्छा प्रदर्शन हर हर हाल में करना ही पड़ेगा, तब जा कर के इस जो अभी ये ऑस्ट्रेलिया की टीम भारत आ रही है वो बहुत मजबूत टीम है। बातों से कुछ नहीं होने वाला, जो बेहतर ग्राउंड पर करेगा वो टीम आगे बढ़ेगी और जीत दर्ज करेगी। पेपर पर आप बहुत मजबूत है, सब कुछ है, घर में आप हमेशा जीतते हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को भी अब भारत में खेलने की आदत हो गई जब से बहुत सारी टीमें भारत में आकर के पहले से कहीं ज़्यादा बेटर प्रदर्शन करने लगी हैं जब से आईपीएल भारत में खेला जाने लगा है दोस्तों। आईपीएल के बाद सारे बैट्समैन और बॉलर्स आते हैं इंडिया में, एक बड़ा लंबा दो डेढ़ दो महीने का टूर्नामेंट खेला जाता है जिसमें बहुत सारी प्रैक्टिस होती है और उसकी वजह से भारत की जो पिच है उस पर उन लोगों को भी काफ़ी अभ्यास हो चला है, चाहे वो बॉलर्स हों और चाहे वो दोस्तों बैट्समैन हो, सब बढ़िया खेल रहे हैं। तो उम्मीद यही है कि भारत border gavaskar trophy को जीते और एक बड़े मार्जिन से कम से कम तीस तीन टेस्ट मैच जरूर जीत दर्ज करे, ताकि WTC का फाइनल जो मार्ग है वो आसानी से अचीव किया जा सके और भारत टेस्ट उस फाइनल को जीत करके टेस्ट का बादशाह चैंपियन बन करके दिखाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, मस्त रहिए और देखते रहिए और कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि भारत को किन अपनी इस टेस्ट टीम में किस फील्ड में ज़्यादा वर्क करना चाहिए और क्या आ, कौन सी टीम है, अपना प्रोडक्शन भी ज़रूर दीजिएगा कि border gavaskar trophy का प्रबल दावेदार कौन है, कौन इस सीरीज़ को जीतेगा। देखते रहिए cricketexpertsatish.